लॉक्डाउन की सबसे जादा मार गरीब मजदूरों पर पड़ी है महीं दूसरे राज्यों में काम की तलाश में गए मजदूरों की समस्या और भी बड़ी है लॉकडाउन की वज़र से इन गरीब मजदूरों के सामने प्रदेश में भूग की समस्या खड़ी हो गई है जिसकी वज़र से इस शहरों से इन मजदूरों का पलायन लगातार जारी है सड़क पर परिवार सहीर पैदल चलते मजदूरों का जुड भूका प्यासा अपने घर की तरफ पैदल चलता मिल जाएगा ऐसे में इन गरीब मजदूरों को कहीं पुलिस प्रशासन से मदद मिलती है तो कहीं इन मजदूरों को पुलिस की गालिया और मार खानी पड़ती है ऐसा ही कुछ मजदूर जब कानपुर से चल कर मौधा पहुँचे ये मजदूर कानपुर में मजदूरी करके अपना और अपने परिवार का पेट पालते हैं लेकिन लोगडाउं की वज़र से काम ठप है और इनके पास अपने घड़ जाने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है कानपुर से पैदल चल कर मौधा पहुचे इन मजदूरों को 36 घड़ जाना है इनका सफर लंबा है और इनके पास लगातार चलने के अलावा और कोई रास्ता भी नहीं है क्या नाम है आपका? तो आप कहां से आ रही है भी? जाएंगी कहां? 36 घड़ जाएंगी तो यहां कैसे आइए आप? 27 घ्ड़ जाएंगी तो कहां से आ रहे हैं? जाएंगे वहां जाएंगी जाएंगी कानपूर में क्या करते थे? यहां काम कर रहे थे, तो कानपूर से यहां कैसे आए? आघ रहें, गारी आघ यह आए, पारें तो बठा लेता है छले आते हैं फेर पैदल कोज प्रजान कर लेता है, गारी कोच भड़ तो फेर गड़ बढ़ यह्टे हैं अब वहां काम नहीं चल रहे सर, काम बंध है.